Good morning students, welcome to online classes, Saint Angel Public School Baghpat, standard 9th, subject S.ST, unit civics, chapter number first, what is democracy, why is democracy. Last video में हमने डीमेरिट्स ऑफ डेमोक्रेसी, डेमोक्रेसी में क्या-क्या कमियां हैं, उसमें क्या कमजोरियां हैं, उनके बारे में स्टडी किया। आज हम स्टडी करेंगे comparative study of democracy and dictatorship. Democracy और लोकतंत्र के बीच में जो अंतर है उनके बारे में जानेंगे। लोकतंत्र और तानाशाही, इनके बीच में जो अंतर है उसके बारे में स्टडी करेंगे, या फिर वाई डेमोक्रेसी, कि हमें डेमोक्रेसी क्यों चाहिए, हमें लोकतंत्र क्यों चाहिए। Point number one, government based on the will of the people. Democracy is based on the will of the people. Democracy एक ऐसी सरकार है जो लोगों की इच्छा पर आधारित होती है। And it function according to their consent. और ये सरकार लोगों के अनुरूप कार्य करती है, लोगों की ज़रूरतों के हिसाब से काम करती है। The fact is that democratic government can not ignore the interest of the people. जो लोकतांत्रिक सरकार है वो जनता के हितों की अनदेखी नहीं कर सकती। To run administration, the government make policies and plans keeping in mind public interest and the representatives elected by the people pay due respect to the wish of the people. एक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट के अंदर, एक लोकतांत्रिक सरकार के अंदर जो प्रशासन है, जो सरकार है, वो जो भी नीतियाँ बनाती है, जो भी प्लान करती है, वो लोगों के हितों को ध्यान में रखकर करती है। और जो प्रतिनिधि जनता द्वारा चुने जाते हैं वो जनता की इच्छाओं का सम्मान करते हैं और उनकी जो भी मांगे हैं या इच्छाएं हैं उन्हें पूरा करने का प्रयास करते हैं। On the other hand, dictatorship is based on the will of an individual or group and the government function according to his wishes. वहीं दूसरी तरफ जो डिक्टेटरशिप है, तानाशाही सरकार है, वो किसी विशेष, किसी एक व्यक्ति की इच्छा पर या कुछ लोगों की समूह की इच्छा पर आधारित होती है और ये सरकार अपनी इच्छा के अनुरूप कार्य करती है, उसे जनता की इच्छाओं से कुछ लेना देना नहीं होता। Point number two, welfare of all. Democratic government does not look after the interest of any particular caste, class or group. Rather it looks after the interest of all and provide equal opportunity to all for their development. जो लोकतांत्रिक सरकार होती है वो किसी विशेष जाति, समूह के लिए काम नहीं करती। किसी विशेष जाति को फ़ायदा पहुंचाना है या किसी विशेष समूह को फ़ायदा पहुंचाना है, ऐसा लोकतांत्रिक सरकार का मकसद नहीं है। बल्कि ये जो सरकार होती है ये सभी के लिए, देश में रहने वाले सभी लोगों के लिए कार्य करती है, सबको समान अवसर उपलब्ध कराती है ताकि सब लोग अपना डेवलपमेंट कर सके, अपना विकास कर सके।
The government make economic and social plan for the welfare of all. जो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट है वो आर्थिक और सामाजिक योजनाएं तैयार करती है जिसका लाभ देश में रहने वाले सभी लोगों को मिल सके। In case the government does not do so, the people can change it during next election. और अगर कभी सरकार, डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट ऐसा नहीं करती है तो जो पब्लिक है वो अगले चुनाव में उस सरकार को बदल सकती है, उसको गिरा सकती है। Dictatorship looks after the interest of a group और एन इंडिविजुअल। वहीं दूसरी तरफ जो डिक्टेटरशिप है, तानाशाही है, वो किसी विशेष समूह या किसी विशेष व्यक्तियों के लिए कार्य करती है, उनके फा-, उनको फ़ायदा पहुंचाती है। The people can not change dictatorship. इतना ही नहीं, लोगों के पास ये अधिकार भी नहीं है कि वो डिक्टेटरशिप को बदल सके। It is possible only through a revolution. अगर किसी देश के अंदर तानाशाही है, डिक्टेटरशिप है, तो उसे चुनाव की मदद से नहीं बदला जा सकता, उसे सिर्फ किसी आंदोलन के द्वारा, किसी क्रांति के द्वारा ही बदला जा सकता है। थर्ड, रेस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट, उत्तरदायी सरकार। Democratic government is a responsible government. लोकतांत्रिक सरकार एक उत्तरदायी सरकार होती है। The representative elected by the people on the basis of universal adult franchise remain responsible to the people, and in case they do not remain responsible before the people, the people can change them during the next election. लोकतांत्रिक सरकार, डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट, जनता के प्रति उत्तरदायी होती है। वो जो भी कार्य करती है उसका जवाब जनता को देना पड़ता है। अगर वो ऐसा नहीं करती है तो जनता उसे अगले चुनाव में हटा सकती है। वो किसी अदर पार्टी को वोट करेगी, दूसरी पार्टी की सरकार बनाएगी और जो रूलिंग पार्टी है उसे सत्ता से हटा देगी। On the other hand, dictatorship is not responsible government. वहीं दूसरी तरफ जो डिक्टेटरशिप है, तानाशाही है, वो एक ऐसी सरकार है जो जनता के प्रति जवाबदेह नहीं होती। The government is not responsible, not answerable to the people. ये डेमो, ये जो डिक्टेटरशिप वाली गवर्नमेंट है, ये जनता के प्रति किसी भी काम के लिए उत्तरदायी नहीं है। वो अपनी इच्छा से, अपनी मर्जी से कार्य करती है। Point number four, possibility of good laws. In democratic government, the representative have direct relation with the people. Therefore, they properly understand their problem and interest. एक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट के अंदर जो प्रतिनिधि चुने जाते हैं वो जनता के साथ सीधे-सीधे जुड़े रहते हैं, इसलिए उन्हें अच्छे से मालूम है कि लोगों की क्या समस्या है और लोगों के क्या इंटरेस्ट है, वो क्या चाहते हैं।
They properly represent the interest of the people in assemblies and parliament and also try to get the good laws passed. इसलिए जो DEMOCRACY है, लोकतंत्र वाली सरकार है, यहाँ पर जो प्रतिनिधि चुने जाते हैं वो लोगों की समस्याएं, जो भी उनके हित हैं या प्रॉब्लम्स हैं, वो असेंबली या पार्लियामेंट में रखते हैं और प्रयास करते हैं कि उन समस्याओं को लेकर अच्छे नियम कानून देश में बनाए जाएं। Under dictatorship law are pass according to the will of the dictator. वहीं दूसरी तरफ जहाँ पर डिक्टेटरशिप होती है, तानाशाही सरकार होती है, वहाँ पर जो भी नियम कानून बनते हैं वो डिक्टेटर की इच्छा से बनते हैं। जैसा डिक्टेटर चाहता है उस तरह के नियम कानून वो अपने देश में बनाता है, उसे जनता से कुछ लेना देना नहीं है। Point number five, less possibility of revolution. There is a little or no chance of revolt against a democratic government because the people can change it by peaceful and constitutional means of election and by freely expressing public opinion. तो जहाँ पर डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट होती है वहाँ पर सरकार को बदलने के लिए किसी क्रांति की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि यहाँ पर लोगों को चुनाव के दौरान अवसर उपलब्ध कराया जाता है जहाँ पर वो शांति से और संवैधानिक रास्ते से उस सरकार को बदल सकते हैं। तो एक DEMOCRACY, डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट के अंदर, लोकतांत्रिक सरकार के अंदर लोगों को अधिकार दिया गया है कि अगर उन्हें सरकार पसंद नहीं आती है तो बिना किसी हिंसा, खून खराबे या किसी क्रांति के शांतिपूर्ण तरीके से संविधान के माध्यम से चुनाव के दौरान उस सरकार को बदल सकते हैं। Election are the safety values of popular government. History shows that most of the dictator have been thrown out of power by the people. इतिहास में अगर हम जाएं तो हमें देखने में आता है कि जहाँ पर डिक्टेटर रूल किया करते थे उनको जनता द्वारा क्रांत, जनता द्वारा ताकत के माध्यम से गद्दी से हटाया गया। ऐसा हमें देखने को मिला रशियन और फ्रेंच रेवोल्यूशन के द्वारा। तो रसिया में भी जहाँ पर तानाशाही थी तो लोगों ने रेवोल्यूशन के माध्यम से उस सरकार को बदला और फ्रांस में भी ऐसी ही क्रांति हमें देखने को मिली। Point number six, political education. The greatest merit of DEMOCRACY is its educative value. Participation in election and other political activities make the people intelligent and politically conscious. तो यहाँ पर पॉइंट नंबर सिक्स में कहा है राजनीतिक शिक्षा के बारे में। तो सबसे महत्वपूर्ण जो लोकतंत्र का फ़ायदा है वो यही है कि लोगों को राजनीतिक ज्ञान प्राप्त होता है। चुनाव में हिस्सा लेना या राजनीतिक गतिविधियों में हिस्सा लेना, इससे लोगों को राजनीति के बारे में ज्ञान होता है और लोग राजनीतिक अवेयर बनते हैं।
They become enlightened citizen. और इतना ही नहीं, इस पॉलिटिकल एजुकेशन की वजह से देश में रहने वाले नागरिक एनलाइटेंड सिटीजन बनते हैं, जागरूक नागरिक बनते हैं। Under dictatorship people do not get any political rights. वहीं दूसरी तरफ जहाँ पर डिक्टेटरशिप होती है, तानाशाही सरकार होती है, वहाँ पर लोगों को किसी भी तरह का राजनीतिक अधिकार नहीं दिया जाता। So they are not given any chance to become politically aware. तो एक तरह से हम कह सकते हैं कि जहाँ पर डिक्टेटरशिप है वहाँ पर लोगों को कोई मौका नहीं मिल पाता जिससे वो राजनीति के बारे में अवेयर हो सके, जागरूक हो सके या उसके बारे में जानकारी प्राप्त कर सके। Now we will discuss some important question related to the explained topic. Question number first, which government works according to the consent of the people? Question number two, which type of government can be changed only through revolution? Question number third, what do you understand by universal adult franchise? Question number four, how are laws passed in a dictatorship? Question number five, how did democracy make people political aware? We will discuss the chapter further in next online class. Till then, stay connected. Have a nice day. Thank you.